नमस्कार, आप देख रहे हैं dtv bharat और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। एक तरफ जहां बिहार में विधानसभा चुनाव हो रहा था और वो खत्म भी हो गया, कई सियासी बयानबाजी हुई, मौसम गरमाया हुआ रहा, लेकिन अब यूपी का चुनाव, यूपी में विधानसभा चुनाव होने वाला है, जिसको लेकर राजनीतिक मुद्दा और भी ज़्यादा गर्म हो चुका है। आपको बता दें सियासी माहौल गर्म हो चुका है और इसी बीच राजद ने एक ट्वीट कर कर माहौल को और भी ज़्यादा गर्म कर दिया है। बता दें राजद ने एक ट्वीट किया है और NARENDRA MODI और योगी आदित्यनाथ पर हमलावर है। एक तरीके से सिर्फ NARENDRA MODI जो हमारे प्रधानमंत्री हैं उन पर हमलावर हुए हैं। राजद ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक तस्वीर डाली है, आपकी स्क्रीन पर वो चल रही होगी, जिसमें एक तरफ NARENDRA MODI का हाथ योगी आदित्यनाथ के कंधे पर है और फिर दूसरा फोटो है वही फोटो जाते हुए, जिस पर उन्होंने कमेंट करके लिखा है, ट्वीट करके लिखा है, योगी पर दादागिरी दिखाने के लिए ये फोटो खिंचवाए गए हैं। प्रधानमंत्री की एक फोटो में कंधे पर शॉल है और दूसरी में गमछा है, मतलब ये रैंडम क्लिक नहीं बल्कि सोच समझकर खिंचवाए गए हैं और बाबा के ट्विटर अकाउंट से डलवाए गए हैं। पीआर और कैमरे का गजब कीड़ा है भाई। एक तरीके से यहाँ प्रधानमंत्री NARENDRA MODI पर इन्होंने निशाना साधा है और इनका कहना है कि ये योगी आदित्यनाथ पर अपना दिखा रहे हैं, दादागिरी दिखा रहे हैं, क्योंकि एक तस्वीर में आप देख सकते हैं, एक तस्वीर में NARENDRA MODI ने शॉल ओढ़ रखा है और दूसरे वाले तस्वीर में शॉल नहीं ओढ़ रखा है। और इसी चीज़ को देखते हुए राजद ने ये ट्वीट किया है। और बता दें लालू प्रसाद यादव की जो बेटी है रोहिणी आचार्य, उन्होंने भी इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए एक बात लिखी है। क्या कुछ है आपकी स्क्रीन पर वो चल रहा होगा। इन्होंने लिखा है, अपना तन मन अर्पण करके फकीरा के चरणों में संपन्न करके हमने प्रण ठाना है, शमशान कब्रिस्तान के नारों में यूपी को रसातल में पहुंचाना है, एक नया भारत के सपने में जनता को भरमा कर फिर से सत्ता की कुर्सी पर काबिज हो जाना है। एक तरीके से ये निशाना योगी आदित्यनाथ पर और NARENDRA MODI पर था रोहिणी आचार्य का। बता दें यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं, जिसको लेकर सभी राजनीतिक दल कूद पड़े हैं, उसमें एक तरीके से सभी लग गए हैं। जहां चिराग पासवान भी वहां का दौरा कर रहे हैं, यूपी चुनाव के लिए तैयारियां कर रहे हैं, तो वही यूपी में और भी कई पार्टियां हैं जो तैयारियों में लगी हुई है। और साथ साथ आप देख सकते हैं कि राजद ने किस तरीके से हमला किया है NARENDRA MODI पर। फिलहाल NARENDRA MODI पर तो कई लोगों ने हमला किया है एक तरीके से, बिहार में ज़्यादा देखे तो, क्योंकि जब से कृषि कानून बिल को NARENDRA MODI ने वापस लिया है तब से राजद हमलावर रहा ही रहा है। और बता दें कल तेजस्वी यादव दिल्ली से पटना लौटे थे, जहां पर उन्होंने जमकर निशाना साधा था। बता दें तेजस्वी यादव जो है वो कल दिल्ली से पटना पहुंचे थे। बिहार पहुंचते ही तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश कुमार और केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। इस दौरान तेजस्वी यादव ने केंद्र सरकार से मांग की है कि किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले किसानों के परिवार को सरकार मुआवजा और सरकारी नौकरी दे। वहीं जेडीयू के 15 साल बेमिसाल कार्यक्रम पर भी तेजस्वी यादव ने निशाना साधा है। जेडीयू द्वारा नीतीश कुमार के 15 साल बेमिसाल कार्यक्रम को लेकर तेजस्वी यादव ने कहा है कि आखिर कौन सा 15 साल बेमिसाल हुआ है। उन्होंने कहा कि बिहार में जिस तरह से बेरोजगारी, अपराध और भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, यही पंद्रह साल बेमिसाल है। उन्होंने पूछा, क्या नीतीश कुमार के शासन में कौन सा ऐसा काम हुआ है जो पंद्रह साल बेमिसाल कार्यक्रम मनाया जा रहा है? तेजस्वी ने कहा कि बिहार में कोई भी उद्योग नहीं है। तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि बिहार में प्रत्येक साल बाढ़ और सुखाड़ से बिहार की जनता त्रस्त है, बेरोजगारी से त्रस्त है, अपराध बढ़ा हुआ है, शराबबंदी के बाद लोग परेशान से नजर आ रहे हैं। साथ साथ तेजस्वी यादव ने एक तरीके से केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा है। कृषि कानून बिल को लेकर उनका कहना था कि कृषि कानून बिल तो वापस ले लिया गया है, लेकिन जितनों की जान गई है उनको मुआवजा देना जरूरी है एक तरीके से। और साथ साथ जब NARENDRA MODI ने कृषि कानून बिल वापस लिया था तो भी तेजस्वी यादव हमलावर रहे थे। उन्होंने काफ़ी कुछ कहा था कि आखिर झूठा ही सही लेकिन वापस कर लिया इस तरीके से करके। और तेज प्रताप यादव भी हमलावर थे, उन्होंने बहुत बड़ा निशाना साधा था NARENDRA MODI पर एक तरीके से। और अब एक ट्वीट डालकर राजद ने सियासी माहौल को गर्मा दिया है, जहां यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं, इसको लेकर ऐसा कह सकते हैं, कयास लगाए जा रहे हैं कि राजद का हमला था एक तरीके से यूपी पर, यूपी पर और साथ साथ योगी आदित्यनाथ और NARENDRA MODI पर हमला थे। और रोहिणी आचार्य ने भी इस ट्वीट को वापस से ट्वीट किया है। अभी यूपी में विधानसभा चुनाव होने हैं तो ये देखना दिलचस्प होगा कि उसमें क्या कुछ होता है, क्या कुछ सियासी बयानबाजी छिड़ती है। आप देख रहे थे dtvbharat, धन्यवाद।